Hello friend, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Aditya Birla Sun Life A M C के ipo के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस ipo के अंदर आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम ये जानें तो ये कंपनी इनकॉर्पोरेट कब हुई थी। देखिए, चौरानवे में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। और देखिए, ये जो कंपनी है ये Aditya Birla capital लिमिटेड और सन लाइफ एएमसी जो कंपनी है उन दोनों के बीच का ये एक जॉइंट वेंचर है। अब देखिए, इसके नाम में है एएमसी, यानी कि ये एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। ये अपने जो उनके जो कस्टमर्स होते हैं उनको, जैसे म्यूचुअल फंड में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप यहाँ पे जाके इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये सारे एएमसी वाली सर्विसेज ये प्रोवाइड करवाते हैं, जिसके अंदर अगर आप देखोगे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी आती है और रियल इस्टेट के ऑफरिंग भी आते हैं। तो देखिए, आपने देखा होगा अभी एक आर ई I Ts करके आ रहे हैं, जो फंड एक म्यूचुअल फंड की तरह ही होता है, जो रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, वो भी ये कंपनी प्रोवाइड करवाती है। अभी करंटली अगर हम देखें तो करंटली अभी कंपनी की एक सौ पैंतीस स्कीम्स मार्केट में चल रहे हैं। इसमें से पैंतीस इक्विटी है, तिरानवे डेट है, टू लिक्विड स्कीम्स है और पांच ई टी एफ भी कंपनी के चल रहे हैं। तो उसके अलावा अगर आप देखोगे कंपनी का जो पोर्टफोलियो है एकदम डाइवर्सिफाई है। मतलब अगर जहाँ पे कोई कस्टमर है उसको अगर कंजर्वेटिव इन्वेस्टर वो है तो वहाँ पे डेट फंड उसके लिए काम आ सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो करंटली अभी दो हज़ार सात सौ छत्तीस बिलियन का कंपनी का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। तो एसेट अंडर मैनेजमेंट कंपनी का काफी अच्छा है, जिसमें से चौदह सौ बारह बिलियन का जो यहाँ पे एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का है। ये एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का अगर इतना परफॉर्मेंस मतलब इतना इन्वॉल्वमेंट अगर इनकी कंपनी में है तो इनकी सर्विसेज अच्छी होगी, तभी यहाँ पे इतना इन्वॉल्वमेंट उनकी तरफ से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब अगर हम इसके अलावा अगर हम बात करें तो कंपनी ने ऐसा बोला है कि जिस तरीके से इनोवेशन हो रहा है, सारी चीज़ें डिजिटल हो रही है, तो वहाँ पे कंपनी ने भी अपने जो ऑपरेशन है उनको डिजिटल किया है और कोई भी अगर कस्टमर घर बैठे अगर उनका म्यूचुअल फंड खरीदना चाहता है तो खरीद सकता है। मतलब इसके अलावा इनके जो डेट फंड हैं, जो आर ई I Ts है, वो भी आप घर बैठे इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। और उसके अलावा डेटा एनालिसिस, कस्टमर सर्विस सब यहाँ पे डिजिटलाइजेशन के फॉर्म में कंपनी अभी देने का पूरा कोशिश कर रही है। अब अगर हम इसके अलावा अगर हम बात करें तो इंडिया की अगर हम बात करें तो largest non bank affiliated asset management company है। देखिए, जो H D F C A M C है, निप्पॉन ए एम सी अगर हम बात करें तो निप्पॉन ए एम सी इसके बाद में आता है। ये कोई बैंक मतलब किसी बैंक द्वारा बैंक नहीं है। जैसे अगर आप H D F C A M C को देखोगे तो उसके ऊपर H D F C bank का हाथ है। फिर उसके अलावा अगर हम आई सी आई सी आई की अगर हम बात करें म्यूचुअल फंड की तो वो आई सी आई सी आई बैंक ने उसको बैक कर रखा है, लेकिन इसको किसी भी बैंक ने बैक नहीं किया हुआ है। तो अगर इस बिजनेस में अगर हम देखें तो सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी ये इंडिया की है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कंपनी की ब्रांड वैल्यू काफ़ी अच्छी है। जैसे कि हमें पता ही है कि आदित्य बिरला जो कंपनी है उनकी ब्रांड वैल्यू काफ़ी अच्छी है। और उसके अलावा जो कुमार मंगलम बिरला जी हैं, जो इस ये इनके ग्रुप के जो सी ई ओ है उनका भी यहाँ पे बहुत ही अच्छा नाम है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि जिस तरीके से म्यूचुअल फंड में जो हमको पेनिट्रेशन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो वहां पे ये कंपनी जो इतने टाइम से मार्केट में है तो लोगों का ट्रस्ट इन कंपनीज पे ज्यादा होता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे लगातार कस्टमर बेस भी कंपनी का बढ़ रहा है। और जैसे कि मैंने आपको प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करी तो यहाँ पे तरह तरह के प्रोडक्ट कंपनी दिखाती है और इसमें क्या होता है कि अगर कोई एक एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो उसके लिए भी कंपनी के पास प्रोडक्ट है, कोई कंजर्वेटिव इन्वेस्टर है तो उसके पास उसके लिए भी कंपनी के पास प्रोडक्ट अवेलेबल है। तो यहाँ पे हर तरीके के इन्वेस्टर के लिए अगर आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल होगा तो आपकी सर्विसेज कोई कोई भी कस्टमर आपकी सर्विसेज लेकर जाएगा। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के I P O की अगर हम बात करें, ये I P O company लेकर क्यों आ रही है, तो इसका रीजन कंपनी ने सामने से बताया है कि यहाँ पे जो लिस्टिंग है उसका बेनिफिट कंपनी चाहती है और इसीलिए वो यहाँ पे I P O लेकर आ रहे हैं। देखिए ये तो सीधी सी बात है कि जो जिस तरीके से बुल रन मार्केट में चल रहा है, पैसा इजीली अवेलेबल है, तो वहाँ पे क्यों ना हम भी कुछ बेनिफिट उठाए, तो वही हमें यहाँ पे ये कंपनी करती हुई नजर आ रही है। अब अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल्स की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे इस साल के बाद से ये कंपनी के जो रेवेन्यूज है वो थोड़े से बढ़े थे, लेकिन पिछले साल नाइनटीन ट्वेंटी वाले फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू अराउंड टेन परसेंट से हमें कम होता हुआ नजर आया था। और अगर अभी हम देखिए अभी जो नौ महीने का परफॉर्मेंस है, नौ महीने का परफॉर्मेंस भी कंपनी का इतना अच्छा नहीं है। तो ऑल ओवर अगर आप देखोगे पिछले दो साल से यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यूज में इश्यूज चल रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से लोगों का जो डायरेक्ट इक्विटी में जो लोगों का इन्वॉल्वमेंट अभी हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे जो कंपनी के रेवेन्यूज के नंबर है वो हमें कम होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि कंपनी ने यहाँ पे जो कंपनी के जो रेवेन्यूज कम हुए हैं उसके बाद कंपनी ने यहाँ पे अपने एक्सपेंसेस को भी कम कर दिया। तो एट the end अगर आप देखोगे कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी हमें यहाँ पे कम होती हुई नजर नहीं आ रही है। तो एज ए शेयर होल्डर ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और अगर आप देखोगे कंपनी के मार्जिन परसेंटेज और हमें अच्छे से यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन देखिए मुझे नहीं लगता लॉन्ग टर्म में ये मार्जिन से सस्टेन करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से इस इंडस्ट्री में कंपटीशन बढ़ रहा है इतने मार्जिन पे सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। अब अगर हम देखें तो उनतीस सितंबर को ये I P O open हो रहा है और एक अक्टूबर को ये I P O close हो जाएगा, सॉरी उनतीस सितंबर को। उसके अलावा अगर हम बात करें तो एक इक्विटी की मतलब एक जो शेयर है उसकी फेस वैल्यू है पांच रुपए। उसके अलावा अगर हम बात करें सेवन हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज यहाँ पे कट ऑफ प्राइस रखा गया है और ट्वेंटी शेयर्स का यहाँ पे मार्केट लॉट है। उसके अलावा अगर हम बात करें अगर I P O के साइज की तो two thousand seven sixty eight crore का यहाँ पे ये टोटल इश्यू साइज है और ये पूरा ऑफर फॉर सेल है, यानी कि पूरा पैसा यहाँ पे जो Aditya Birla capital है और जो सन लाइफ ए एम सी है उनके पास यहाँ पर जाने वाला है। मतलब ये जो कंपनी म्यूचुअल फंड है ये कंपनी के ग्रोथ के लिए यहाँ पे बिल्कुल भी पैसा यूज नहीं होने वाला है।
अब अगर हम टाइम टेबल की बात करें तो अगर आप इसमें अप्लाई करोगे तो छह तारीख का आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं। अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो सात तारीख को आपको पता चल जाएगा, मतलब सात तारीख को आपके डीमैट अकाउंट में रिफंड आ जाएगा और आठ तारीख को आपके डीमैट अकाउंट में शेयर ट्रांसफर हो जाएंगे और लगभग नौ तारीख को ये ipo लिस्ट हो जाएगा। हाँ, ये थोड़ा क्रॉप हो गया मेरे ख्याल से मेरे टीम मेंबर से, तो उसके लिए मैं आपको सॉरी बोलता हूँ। अब अगर हम ये देखें तो मिनिमम अगर आप रिटेल इन्वेस्टर की कैटेगरी के अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम आप एक लॉट अप्लाई करना पड़ेगा आपको। इसमें ट्वेंटी शेयर्स होंगे और कट ऑफ प्राइस पे fourteen thousand two forty rupees आपको लगेंगे। और मैक्सिमम आप रिटेल इन्वेस्टर वाली कैटेगरी के अंदर चौदह लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए one lakh ninety nine thousand three sixty rupees आपके लगेंगे। अगर आपको दो लाख से ज़्यादा की एप्लीकेशन लगानी है तो आप एच एन आई कोटा में लगा सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के वैल्यूएशन की अगर हम बात करें तो अभी जो अर्निंग पर शेयर है कंपनी का वो है सेवनटीन पॉइंट वन सेवन। तो अभी सात सौ बारह का कंपनी का कट ऑफ प्राइस है, तो वहां पर अगर हम देखें तो अराउंड इकतालीस का कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल कर आता है। तो अगर हम वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है। अगर रिटर्न ऑन नेटवर्थ की अगर हम बात करें तो सैंतीस परसेंट का यहाँ पे रिटर्न ऑन नेटवर्थ है। यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ज्यादा है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बोला जिस तरीके से कॉम्पिटिशन यहाँ पे बढ़ रहा है तो ये नेटवर्थ मेंटेन करना मुश्किल हो सकता है। अगर नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो ये है पैंतालीस पॉइंट सेवन टू। यहाँ पर अगर हम देखें तो पंद्रह सोलह यहाँ पे कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो निकल कर आता है कट ऑफ प्राइस पे। तो वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इन टर्म्स ऑफ अगर बुक वैल्यू अगर हम देखेंगे तो थोड़ा एक्सपेंसिव लगेगा। In earning point of view से यहाँ पे ये स्टॉक अच्छे वैल्यूएशन पर मिल रहा है। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो मार्केट में जिस तरीके की ipo की डिमांड है तो ओवरऑल ipo तो सब्सक्राइब हो जाएगा, लेकिन देखिए लगभग अट्ठाईस सौ करोड़ का यहाँ पे ipo है, तो देखा जाए जितनी डिमांड मार्केट में होगी उतनी अचीव हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर आपने लिस्टिंग गेन के लिए अगर आप अप्लाई करने का सोच रहे हैं, मेरे ख्याल से लिस्टिंग गेन के लिए आपने यहाँ पे अप्लाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप देखोगे अभी पाँच से छह परसेंट का ही ग्रे मार्केट प्रीमियम अवेलेबल है और अगर मार्केट करेक्ट होता है तो ये डिस्काउंट पे भी यहाँ पे इस ipo की लिस्टिंग हो सकती है। तो इसीलिए यहाँ पे अगर आपका शॉर्ट टर्म व्यू है तो शॉर्ट टर्म के लिए मेरे ख्याल से अवॉइड करना चाहिए। हाँ, अगर आपका एक साल से ज़्यादा होल्ड करने की अगर आपकी क्षमता है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे आपने पैसा लगाना चाहिए। हाँ, तभी लगाना है तब एक साल से ज़्यादा का आप होल्ड कर सकते हो। बाकी कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं और जिस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं, कंपनी लगातार नए नए प्लान्स ला रही है, नए नए ऑफर्स ला रही है और जिस तरीके से पेनिट्रेशन यहाँ पे बढ़ रहा है तो यहाँ पे कंपनी के लिए फायदा आने वाले टाइम पे होने वाला है। ऑलरेडी यहाँ पे इस सेक्टर पे आपका वॉचफुल होना चाहिए क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो कभी कोई गेन करेगा तो कभी कोई लॉस करेगा, तो ये चीज़ भी हमें ध्यान रखनी होगी। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Aditya Birla Sun Life A M C के ipo की डिटेल्स के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.